निश्पक शावाज न्यूज में आपका स्वागत है। उत्तर प्रदेश में शाह जहापूर के मदनापूर पुलिस को मुक्बिर से सूचना मिली की रामगंगा नदी के किनारे तमंचा फैक्टरी चल रही है। रामगंगा नदी के पास तमंचा फैक्टरी संचालित होने की सूचना पर पुलिस तुरंथ हरकत में आए और भारी फोस के साथ तमंचा फैक्टरी पर छापा मारा। पुलिस ने तमंचा बनाते हुए एक शक्स को रंगे हाथों गिरफतार किया। तमंचा फैक्टरी के सभी तमंचे और बंदू की पुलिस ने अपने कबजे में ले लिए। फैक्टरी से हथियार बनाने के उपकरण भी भारी मात्रा में बरामध हुए हैं। मदनापुर पुलिस को रामगंगा नदी के किनारे बरुआ के दब्बर में चल रही तमंचा फैक्टरी से एक अवैध रैफल 315 बोर्ड, दो तमंचे देशी 12 बोर्ड, दो तमंचा देशी 315 बोर्ड, दो तमंचे अधबने, दो जिंदा कार्तूस वद दो खोखा कार्तूस 12 दो जिंदा वद दो खोखा कार्तूस 315 बोर्ड, आठ नालव शस्त्र बनाने के तमाम उपकरन मिले हैं। पुलिस ने श्यामलाल बढ़ाई जो कि तमंचा और बंदूक बनाने का मास्ट माइंड है उसे भी रंगे हाथों गिरफतार किया है। तमंचा और बंदूक बनाने सास्तर बदमाशों को देता था। को अब इस सत्र बनाने में काम आते हैं। अभी उपकर गिरफतारी कर ली गई है। और इस मरमादगी के बाद और से कुलिस का वेशन स्टिफी जा रही है।